एक्समस cakes की तैयारी के लिए मैंने tutti frutti बनाए हैं आज। एक कच्चे पपीते का छिलका हटा लेने के बाद इसके अंदर के जो गूदे हैं ये सब हटा लेंगे और इस तरह से बिल्कुल छोटे-छोटे टुकड़ों में कर लेंगे, जैसे कि tutti frutti की होती है। ये 250 ml का कप है, तो इसमें मुझे तीन कप के लगभग ये पीसेस आए हैं। अब इसे उबालना है और इसको पकाना है। तो दो कप पानी में इन टुकड़ों को हम डाल देते हैं और अच्छी तरह से उबालेंगे करीब पाँच मिनट। तो ये इस तरह से ट्रांसपेरेंट हो जाएँगे। अब इसे छान लेंगे और इसके पूरे पानी को निकाल देते हैं। इसके बाद इसको चाशनी में पकाना है, तो इसके लिए आधा कप पानी और एक कप चीनी मैंने लिया है। अब जो पका के रखा हुआ papaya है इसको डाल देते हैं इसमें और ये शुगर सिरप में ही अच्छी तरह से ये पूरा एब्जॉर्ब ना कर ले तब तक इसे हमें पकाना है। तो जल्दी ही ये एब्जॉर्ब हो जाएँगे। बर्तन थोड़ी मोटी होनी चाहिए जिससे कि ये जले नहीं। अब स्वाद अनुसार थोड़ा सा वैनिला एसेंस भी डाल देते हैं इसमें, करीब वन टीस्पून। करीब 10 से 15 मिनट के अंदर ये शुगर सिरप इसमें अच्छी तरह से एब्जॉर्ब हो जाते हैं। लगभग एक से दो छोटे चम्मच शुगर सिरप बाकी रह जाएँगे। तब तक हमें इसको लगातार चलाते रहना है ताकि ये नीचे पकड़े नहीं। बिल्कुल थोड़ा पानी रह गया है और अब इसे चार बाउल्स में हम निकाल लेंगे डिफरेंट कलर्स डालने के लिए। अब इनको थोड़ा कलर देना है, तो इसके लिए एडिबल जेल कलर्स मिलते हैं इस तरह के। तो इनकी एक बूंद काफ़ी रहती है इसको कलर करने के लिए। मैंने एक ड्रॉप डाला है ये जेल कलर, ये रेड कलर है। इसी तरह से मैंने ग्रीन और येलो कलर भी डाला है और इसको ओवरनाइट छोड़ने से ही इसके कलर्स इसमें अच्छी तरह से पकड़ते हैं। तो इसे अच्छी तरह से मिला लेने के बाद इसे हम ओवरनाइट अच्छी तरह से ये रंग इसमें पकड़ ले, इसके लिए हम इसको छोड़ देंगे। एक बाउल में मैंने कलर नहीं डाला है। अब एक प्लेट में थोड़ा पानी डाल करके इसके ऊपर ही इस बाउल को रखेंगे ताकि चींटी इसमें न चढ़े। अब अगले दिन देखने से ये कलर अच्छी तरह से पकड़ गए हैं। थोड़ा शुगर सिरप जो बच जाता है इसको हम छान लेंगे और एक टिश्यू पेपर में इसको अच्छी तरह से बिछा करके इसके एक्स्ट्रा शुगर सिरप को हम सोख लेंगे। उसके बाद इसे पंखे के नीचे में रख लेंगे तो भी ये सूख जाते हैं, या फिर इसको धूप में भी आप सुखा सकते हैं। मैंने इसे एक एयरटाइट कंटेनर में इस तरह से टिश्यू पेपर रख करके रखा है ताकि इसको दो हफ्ते के अंदर ही इसको यूज़ कर सके। तो ये प्लम केक बनाने के लिए tutti frutti रेडी है।